जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube, Facebook channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं वृश्चिक राशि के मासिक यानी मंथली राशि फल के बारे में कि दिसंबर में वृश्चिक राशि की कैसी होगी धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की स्थिति, उनके काम की स्थिति और साल का अंतिम महीना क्या वृश्चिक राशि वालों के लिए घटिया ही रहेगा या कुछ दे के जाएगा। तो पूरी ग्रह गोचर की कैलकुलेशन करने के बाद पता चला है कि आठ घटनाएं दिसंबर में वृश्चिक राशि वालों के साथ में हो सकती है। वो आठ घटनाएं कौन सी है, चलो चर्चा करते हैं। पहली घटना के बारे में बात करें तो लगन में दिसंबर में सूर्य, बुध और शुक्र तीनों ग्रह बैठे हुए हैं। तो देखा जाए तो दिसंबर का महीना वृश्चिक राशि वालों के लिए बहुत परिवर्तन वाला रहेगा, यानी हर दस दिन में आपको परिवर्तन नजर आएगा। साथ ही साथ देखा जाए तो दस दिन के अंदर स्थितियां अच्छी बनेगी, दस दिन के अंदर बुरी बनेगी और फिर दस दिन के अंदर अच्छी बनेगी, ये आप महसूस करेंगे। साथ ही साथ दिसंबर के ही महीने में किसी वीआईपी फंक्शन में वीआईपी लोगों से मिलने का भी आपको मौका मिलेगा, ये भी अच्छा हो रहा है। साथ ही साथ नदी पहाड़ों की यात्रा भी बनेगी, यानी कि बहुत सारे इवेंट दिसंबर में वृश्चिक राशि वालों के साथ हो रहे हैं। दूसरी घटना के बारे में बात करें तो धन से संबंधित है। धन भाव के स्वामी गज केसरी योग दिसंबर में बना रहे हैं, यानी कि धन संबंधी दिसंबर का महीना तो वृश्चिक राशि वालों का बहुत अच्छा बीतने वाला है और उनको अचानक धन आपको प्राप्त होगा या अचानक धन लाभ होगा, कोई एकदम से अचानक आपको धन लाभ दे के जाएगा। साथ ही साथ धन में वृद्धि के योग नजर आ रहे हैं। और साथ ही साथ देखा जाए तो जो आपने इन्वेस्टमेंट की है, जो आपका मार्केट में रुका हुआ धन है, वो भी आपको दिसंबर में मिल जाएगा। या किसी से धन अगर आपको लेना है तो गजकेसरी योग दिसंबर में बना है, उसको कॉल करें, उससे ज़रूर मीटिंग करें, आपको धन जरूर प्राप्त हो जाएगा। बहुत सुंदर योग गजकेसरी योग दिसंबर में बना है, याद रखिएगा। तीसरी घटना के बारे में बात करें तो शनि जो है आपके दिसंबर में तृतीय भाव में बैठे हैं, तो पड़ोसियों से कोई नोक झोंक आपकी रह सकती है, वाद विवाद दिसंबर में बन रहा है। चौथी घटना के बारे में बात करें तो वो परिवार से संबंधित है। परिवार भाव के स्वामी तृतीय भाव में बैठे हुए हैं, यानी कि परिवार में किसी सदस्य का अनचाहा तबादला या स्थान परिवर्तन हो सकता है। उन्होंने इच्छा नहीं होगी लेकिन फिर भी उनको जाना पड़ेगा, इसलिए अनचाहा तबादला या अनचाहा स्थान परिवर्तन का योग बन रहा है। पांचवी घटना के बारे में बात करें तो पंचम भाव में गुरु और चंद्रमा विराजमान हैं, यानी कि देखा जाए तो गज केसरी योग बन रहा है। और ये जो गज केसरी योग का फायदा विद्यार्थियों के लिए और बड़ी संतान के लिए बहुत लाभदायक है, यानी दिसंबर के महीने में काम में आपको सफलता, करियर में आपको सफलता मिलेगी, अच्छा खासा धन मिलेगा। तो कुल मिला के संतान के लिए और विद्यार्थियों के लिए दिसंबर का महीना बहुत अच्छा है।
छठी घटना के बारे में बात कर लेते हैं और ये उनके लिए इम्पोर्टेंट है जो नौकरी करते हैं। तो नौकरी भाव में राहु दिसंबर में विराजमान है, तो दिसंबर के महीने में वृश्चिक राशि वाले जो नौकरी करते हैं उनसे मेरा निवेदन है कि कुछ सावधानियां बरते, नहीं तो बड़ा दिक्कत आने वाली है दिसंबर में। यानी कि दिसंबर के महीने में कोई गलती ना करे, कोई गलत काम ना करे, समझ रहे हैं ना गलत काम का मतलब, नहीं तो वो गलत काम पकड़ा जाएगा जिस पे नौकरी में भी बात आ जाएगी, याद रखिएगा, या आप फंस सकते हैं। तो दिसंबर में कोई भी गलत काम मत कीजिएगा। राहु ऐसा ग्रह है जो देवताओं की पंक्ति में बैठकर अमृत चख गया, इसलिए याद रखिएगा राहु नौकरी भाव में बैठा है तो कोई गलत काम नहीं करना दिसंबर में। सातवीं घटना के बारे में बात करें तो सप्तम भाव में मंगल बैठे हैं जो दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत अच्छे नहीं है, यानी दिसंबर का महीना दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा नहीं है। पहले बात कर लेते हैं प्रेमी और प्रेमिकाओं के बारे में। तो पार्टनर का स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा गड़बड़ रहेगा दिसंबर के महीने में। कभी उनके हाथ पैरों में दर्द हो जाएगा, कभी चोट लग जाएगी, कभी उनको इन्फेक्शन से संबंधित प्रॉब्लम रहेगी। तो जो आपका पार्टनर है दिसंबर में हेल्थ के इशू से परेशान रहेगा। इसी प्रकार से पति पत्नी की बात कर लेते हैं तो इनके बीच में किसी टॉपिक को लेकर वाद विवाद रहेगा, फिर शांत हो जाएगा, फिर बच्चों को लेकर वाद विवाद रहेगा, फिर परिवार में सास ससुर या देव देवर देवरानी को लेकर वाद विवाद रहेगा। तो कुल मिला के यहाँ भी वाद विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है दिसंबर के महीने में, क्योंकि आपकी राशि पे सप्तम भाव में मंगल आ रखा है। और देखा जाए तो आठवीं घटना के बारे में बात करें तो दसम भाव का स्वामी केंद्र में बैठा है, यानी कि जो लोग अब व्यापार करते हैं, जो लोग दुकान चलाते हैं वृश्चिक राशि वाले, उनके लिए बड़ा लाभकारी है। आपको किसी संस्था से जुड़ने का मौका मिलेगा दिसंबर के महीने में, किसी संस्था से सम्मान प्राप्त होगा आपको दिसंबर के महीने में, और बड़े लेवल के काम का आपको ऑफर ऑफर आएगा और आपको ले भी लेना चाहिए। और ऑफिस के अंदर कोई पार्टी फंक्शन आपकी ओर से दिया जाएगा, यानी कि आपकी दुकान, आपके फैक्ट्री में आपकी किसी खुशखबरी के लिए लड्डू बटेंगे। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो व्यापारियों के लिए दिसंबर का महीना बहुत बहुत लाभकारी रहने वाला है। और मित्रों, ये जो मैंने प्रिडिक्शन बताई है ये जनरल प्रिडिक्शन है। यदि आपको अपने बारे में जानना है कि मेरी प्रिडिक्शन क्या है तो उसके लिए seven two one zero one two four two eight nine मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है। इसमें नाम, date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ और अपना मुख्य प्रश्न भेज के मुझे मुझसे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक करें। मुझसे टेलीफोन में आप कुंडली दिखाएं और कुंडली भी दिखाएं और मैं आपको उपाय बताऊंगा, वो उपाय करें। कहा जाता है कि अंत भला तो सब भला। जो ये जाता जाता साल है जिसका अंत अब चलने वाला है, उसमें आप ग्रहों को प्रसन्न कर लीजिए, अगला साल तो ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाएगा।
बाकी आपकी मर्जी है। तो इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।